සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි।
और एक कारण इसका दूसरा और भी है।
हाँ जी, हाँ जी।
जो दूसरा कारण है वो कारण है मनोविज्ञान का। और मनोविज्ञान का कारण यह है कि आपने देखा होगा कि जो महिलाएं हैं वो महिलाएं सारी की सारी जितनी भी हैं, जब आदमी बाहर से पिट के आता है, छिटके आता है, गाली खा के आता है, तो गुस्सा कहाँ उतारता है आके? महिला के ऊपर। और पूरे भारत की स्थिति ऐसी है कि जितने भी मर्द हैं वो अपना गुस्सा, अपनी झुंझलाहट, अपने काम की असफलता, सब कुछ आके अपनी पत्नी पे, अपनी औरत पे या अपनी माँ पे या अपनी बहन पे गुस्सा उतार देते हैं। और वो क्योंकि वो उनको ये कहते हैं कि वो तो धरती माता हैं, सहनशीलता की धरती हैं, इसलिए वो कुछ नहीं कहती हैं और वो पी जाती हैं, क्योंकि वो बच्चों को ऊपर तो गुस्सा उतारती नहीं है, कई बार उतार भी देती हैं, तो बच्चों को क्या मारें क्या पीटें, बच्चे तो उनके जिगर के टुकड़े होते हैं। ये जो स्थिति है भारत में, सारा गुस्सा महिलाओं पे उतारने की, इसको अगर समझ जाएंगे आप तो आपको समझ में आएगा कि ये भारत के जो मर्द हैं ये कर क्या रहे हैं, और जो अपने आप को मर्द कहते हैं ये किस तरह के मर्द हैं, किस तरह के नर हैं। हमारी स्थिति जब खराब हुई और हमको मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से गुलाम बनाया गया और हमारे सारे अधिकार एक एक करके एक एक करके मनोवैज्ञानिक रूप से छीन लिए गए। ये कमाल की बात है कि पूरे बुद्ध के साहित्य में और बुद्ध के साहित्य के बाद में भी कहीं ये नहीं लिखा हुआ कि समण लोगों का बमण लोगों से कहीं युद्ध हुआ है किसी मैदान में। किसी मैदान में कोई युद्ध नहीं हुआ, एक सिंगल भी कहानी नहीं है जबकि समण का बमण से सीधी फाइट हो, सीधे एक दूसरे के साथ डंडा लेके आए हों, कभी नहीं। और आज भी जो बमण लोग हैं वो कभी सीधे फाइट नहीं करते। जब भी फाइट होती है हमारे भाइयों से हमारे भाइयों की होती है, समण से समण की होती है। इस बात को आप इतिहास में चेक कर सकते हैं। जो इतिहास में चेक नहीं कर सकते वो अब चेक कर लें। जो समझदार लोग होता है वो सीधे फाइट में नहीं उतरते, वो दो भाइयों को लड़ा देते हैं। इसमें बड़ा फायदा होता है। एक तो उनके जो लोग हैं वो हताहत नहीं होंगे, उनकी संख्या बढ़ेगी, और जो उनके दुश्मन है वो आपस में लड़के मर जाएंगे।
तो जब मानसिक रूप से सारा का सारा सिस्टम हैक किया गया, मानसिक रूप से इसलिए याद रखना क्योंकि किसी भी आदमी ने हमको डंडा लेके ये नहीं कहा कि तू हमें अपना पैसा दे दे या तू हमें अपना कपड़ा दे दे या उस समय अनाज और धन होते थे तू हमें अनाज और धन दे दे। किसी किसी की हिम्मत नहीं है कि, और आज भी हिम्मत नहीं है क्योंकि डंडा लेके ये कह दे, इसको डायरेक्ट लूट बोलते हैं, लूट मार बोलते हैं कि डंडा लेके लूटा, क्योंकि उनकी संख्या कम थी, एक परसेंट से भी कम, और आज भी वो बहुत कम संख्या है। अगर सीधे सीधे लूटने आएँगे तो जिनकी संख्या ज़्यादा है वो तो मार पीट देंगे। तो उन्होंने लूटने और पीटने का तरीका बदल दिया और तरीका इतना बेहतरीन बदला जिसका कोई जवाब नहीं है। और उस तरीके में जो सबसे पहले उन्होंने शिकार बनाया और जो सबसे बढ़िया शिकार है वो शिकार है बच्चे, छोटे छोटे बच्चे। और बच्चों से माताओं का लगाव सबसे ज़्यादा होता है। अगर किसी माता को ये कह दो तेरे बच्चे पे तो फलानी बला है, फलाना भूत है, फलाना आंधी है, फलाना तूफ़ान है, वैसे ही मनगढ़ंत चीज़ें हैं सारी, और ये तो बीमार हो जाएगा, मर जाएगा, रुकेगा नहीं, लंगड़ा हो जाएगा, टंगड़ा हो जाएगा, और वैसे ही कह दो पड़ोस वाली औरत जलती है, पड़ोस वाला आदमी जलता है, ये घर वाला जलता है, वैसे ही मन में डाल दो। और फिर उसके बाद ये कहो कि ये तो बचेगा नहीं, तो वो औरत सीधे पैरों में आ जाएगी, अपना सब कुछ देने को तैयार है। और फिर उसके मनोविज्ञान का फ़ायदा उठाते हुए उससे जो चाहे वो करा लो, पैसा ले लो, धन ले लो, उसकी इज़्ज़त ले लो, कुछ भी ले लो, वो अपने बच्चे के लिए मनोवैज्ञानिक रूप से सब चीज़ के लिए तैयार है। ये सिस्टम आज भी चलता है। और वो मनोवैज्ञानिक रूप से फिर इलाज क्या करता है, काला धागा, पीला धागा, लाल धागा, कोई कोई कपड़ा, कोई चीज़, खा में खा, अपना पैसा लिया उसने, अपना काम किया, जो उसको लेना है वो उसने लिया सा, सारा का सारा, और अपना ले ला के और बस धागा वागा देके चलता बना। और फिर वो मन से निकाल जाता है। जैसे मन में उसने डाला कि ये बचेगा नहीं, वैसे ही धागे दे देते ही वो कहता है, या तिलक लगाते या गंडा या कोई बीज जिसको रुद्राक्ष वगैरह बोलते हैं, कोई बीज वगैरह दे दिया, और उसके बाद में कह दिया कि बस तेरा तो क्या बोलते हैं अब कुछ नहीं होगा। तो मन के अंदर डाला भी उसने और मन के अंदर से निकाला भी उसने, और फिर अगली किस्त के लिए तैयार है। छह महीने बाद, एक साल बाद फिर दोबारा से धागे की ज़रूरत पड़ेगी। तो वो माता अपने पति को नहीं बताती, अपने घर में किसी को नहीं बताती, क्योंकि बच्चे से बड़ा लगाव है उसको और उसके लिए कुछ भी कर सकती है। तो चुपचाप पैसा निकाल के चुपचाप उसको देती रहती है, चुपचाप चुपचाप। बहुत सारी माताएँ आज भी चुपचाप चुपचाप बिना घर में बताए हुए ये कर्मकांड करती रहती हैं, बिना बताए, डर के मारे, भय के कारण।
ये जो आसान शिकार है सारा का सारा, ये कमाल की बात यह है कि ये सारी एजुकेशन बुद्ध की है। अफसोस इस बात का होता है कि जिस बुद्ध ने मन से सारे भय निकाले और सारे भय निकाल के जो भंते बने, जिन्होंने भय के अंत कर दिए, जो भंते बने, जो भदंत बने, भदंत का मतलब भय का दमन करने वाले, और सारे जिन्होंने डर निकाल दिए, उन्हीं की संतानों को डर में और भय में डाल दिया। और बच्चों को शिकार बना के और माताओं को कब्जे में कर लिया और माता किसी को बताती नहीं। हमारे तो चार में से तीन मेंबर उनकी गिरफ्त में आज भी हैं। यानी परिवार में आदमी एक बार को जागरूक है, वो तो कहता है कौन सा कौन सा आडंबर, कौन सा कान पे मारे, दो सीधा करते हैं, मगर महिला का क्या करे, क्योंकि उसको बच्चों से प्यार है। तो वो जो महिलाओं को उसने सिखाया कि तेरे बच्चे खतरे में हैं, तेरे बच्चे खतरे में हैं, तब महिला के बच्चे खतरे में नहीं थे जब वो सिखाने आया था। दरअसल अब महिलाओं के बच्चे खतरे में आ गए, असली खतरा अब है। और ये गंडे ताबीज से, रुद्राक्ष से, धागे से, मंत्र से, माला से, जाप से, कुछ उद्यापन करने से, कहीं कुछ टोटका करने से, इससे नहीं जाने वाला। क्योंकि ये जो खतरा है, ये इतना खतरनाक खतरा है कि वो धागे धोगे बांध बांध के जो उन्होंने काम किया, उन्हें पता नहीं चला कि उनके बच्चे तो खतरे में कब के पहुंच गए, कैसे पहुंच गए खतरे में। जितनी माताएं हैं उनके बच्चों के लिए एजुकेशन का रास्ता बंद है, पढ़ाई नहीं करेंगे तो अनपढ़ रहेंगे। तो अनपढ़ बच्चा क्या करता है, या तो चोर बनेगा, या डाकू बनेगा, या लुटेरा बनेगा, या कहीं छोटी मोटी गुलामी करेगा, कहीं रिक्शे का पंचर लगाएगा, हवा भरेगा टायर में, या किसी ढाबे की दुकान पे उनको खाना खिलाएगा, या मसाज करेगा, या मालिक कर, या मालिश करेगा, या खेत में बेकार करेगा। अनपढ़ आदमी के यही काम होते हैं, वो यही काम करेगा। तो पढ़ाई लिखाई बिल्कुल पूरी तरह से बंद है। सरकारी पढ़ाई लिखाई दस साल के अंदर पूरी खत्म हो जाएगी, सारे कॉलेज और सारे यूनिवर्सिटी और सारे स्कूल प्राइवेट हो जाएंगे, सबका इंतजाम लगभग हो चुका है। इस और किस पे के व्यवस्था ठीक करनी है, ये ठीक काम नहीं करें, इसके नाम पर सब हो रहा है। तो सारे खतरे में आ गए, पढ़ाई नहीं आएंगे तो गुलाम बनेंगे, तो इसका मतलब माताओं के बच्चे गुलाम पैदा हो रहे हैं। उनको खाने को नहीं मिलेगा, क्योंकि खाना जो अच्छा खाना है वो पैसे वालों के कब्जे में चला गया। नियम आ रहे हैं कि हर खाना डब्बा बंद होगा, खुला बिकेगा ही नहीं। खुला बिकेगा ही नहीं तो माताएं खरीदेंगी कहां से, उनकी तो आमदनी है, है नहीं इतनी। जो खुला खाना है, जो खुला अनाज है, वो बिकता है तीस रुपए किलो और चालीस रुपए किलो, और वही जब पैक होके आता है तो वो बिकता है सौ रुपए किलो। तो तीन गुने में और ढाई गुने में, चार गुने में, दस गुने में कैसे खरीदेंगे? फिर आमदनी है नहीं। सरकारी कर्मचारी की वजह से कुछ पैसा आता था घर में, तो सबका काम चलता था। जमीनें तो बहुत थोड़ी नाम मात्र की हैं, और व्यापार है नहीं, इंडस्ट्री है नहीं, और विदेश में सेटलमेंट है नहीं।
तो वो पैसा आएगा नहीं तो महँगा खरीदेंगे कैसे? तो महँगा खरीदेंगे नहीं तो खाएँगे नहीं तो खाएँगे नहीं तो सेहत कैसे बनेगी? इसलिए हमारे जितने लोग हैं जो लेबर हैं, उनकी जो कमर का साइज़ है, लड़कों की कमर का साइज़ बता रहा हूँ आपको, वो 26 इंच होता है। और जो अच्छा खाते हैं अच्छा पीते हैं, उनकी कमर का साइज़ 36 होता है 10 इंच का अंतर होता है। लेबर जितनी भी मिलेगी 26 और 27 और 28 कमर की मिलेगी, और मालिक जितने भी मिलेंगे, उनकी कमर 36 से ऊपर जाती है 38 40 42 ऐसे जाती है। क्योंकि खाते हैं तो सेहत बनती है, और जो खाते नहीं है तो सेहत नहीं बनती। इसीलिए बाबा साहब के आशीर्वाद से जब ये कुछ दो पैसे आने शुरू हुए और अच्छा खाना शुरू हुआ तो हमारे लोगों का पुराना जो रुतबा था, जिनके गाल लाल रहने होते थे और जो शरीर से भरे भरे होते थे और लंबे चौड़े होते थे, वो होने शुरू हो गए। और अब फिर जब खाना नहीं मिलेगा तो उन माताओं के बच्चे पिद्दी पिद्दी से हो जाएँगे पाँच पाँच फुट के फिर दोबारा से हो जाएँगे। जिस पेड़ को खाद और पानी ना मिले, वो पेड़ छोटा होता है और जिसको खाद पानी मिलता हो तो बहुत लंबा चौड़ा हो जाता है। ऐसे ही जानवर को या मनुष्य को अगर बढ़िया खाना मिलता है तो वो लंबे चौड़े होते हैं और बढ़िया खाना ना मिले तो वो छोटे छोटे रह जाते हैं और छोटे छोटे लेबर में आते हैं। तो माताएँ लेबर पैदा कर रही हैं तो लेबर होगी अब सारी सारी। कितनी कोशिश कर लेना, कोई ये सोचेगा ये तो झूठी बात है, बेकार की बात है, हमारे तो अफसर होंगे, हमारे तो काबिल होंगे, हमारे तो पढ़े हैं लिखे हैं, ना होंगे, बिल्कुल ना हो। एक से लाख तक ना हो, चाहे किसी का बाप आईएएस हो, चाहे किसी का बाप बहुत बड़ा बिजनेसमैन हो, चाहे किसी का बाप बहुत बड़ा इंडस्ट्रिस्ट हो, सब लेबर में जाएँगे, सब लेबर बनेंगे। किसी को यकीन ना होता हो तो वो देख ले अभी, जो पचास साल पहले से जो कहानी है उसमें उसका दादा कहीं लेबर ही होगा, कहीं किसान का मजदूरी होगा। ये तीसरी पीढ़ी से तो आए और तीसरी पीढ़ी तक पहुँचते पहुँचते सब खत्म हो जाएँगे। जो मकान वगैरह वो बिक जाएँगे, क्योंकि बच्चों को पढ़ाओगे लिखाओगे, महँगी पढ़ाई और आमदनी होगी नहीं। तो अब माताओं के बच्चे खतरे में आ गए। नहीं समझ में आता है तो ध्यान दे लो, अपने आस पड़ोस में ध्यान से देखो, अपने रिश्तेदारियों में ध्यान से देखो कि जो अब चल रहा है वो लगभग सबसे ऊँचा चढ़ाव था। यानी कि जो बुज़ुर्ग लोग हैं, पचास साल वाले, पचपन साल वाले, वो कहीं ना कहीं अफसर या तो रहे हैं या रिटायर हो चुके हैं या वीआरएस ले लिया है या सीआरएस ले लिया है, मगर उनके जो बच्चे हैं वो उस मुकाम पर नहीं आ पा रहे हैं। उनके लिए नौकरी नहीं है, उनके लिए जगह नहीं है, उनके लिए काम नहीं है। तो संतुष्टि इसलिए कर लेते हैं, हमारा तो काबिल है तो प्राइवेट में जाके काम कर लेगा, प्राइवेट में कर रहा है। तो प्राइवेट में day by day, day by day, day by day नौकरियाँ घट रही हैं, क्योंकि मशीनें आ गई हैं, कंप्यूटर आ गए हैं और काम करने में आदमी की मैन पावर घट रही है। तो कितने आदमी एडजस्ट कर लेगा प्राइवेट में भी? और फिर जाति देख के एडजस्ट करेंगे तो पहले वो अपनी जाति के लोगों को लेंगे, तो आपकी तो कोई कंपनी है नहीं, आपकी तो कोई इंडस्ट्री है नहीं, आप तो किसी चीज के मालिक है नहीं।
फिर कैसे बात बनेगी? तो जितनी ये माताएँ हैं जो दिन रात दिन रात मेहनत कर रही हैं और ये खटकती रहती हैं और जो खास तौर से नौकरी करने वाली है वो भी हैं कि वो सुबह घर का काम करके जाती हैं, फिर नौकरी भी करती हैं, फिर आके घर का काम भी करती हैं, फिर दीन दुनिया को भी देखती हैं। और जो नौकरी करने वाली नहीं है वो चौबीस घंटे काम में लगी लगी रहती हैं, सुबह से लेकर शाम तक सबकी सेवा करती रहती हैं। तो इसलिए करती हैं कि उनके बच्चे आगे चलेंगे, आगे बढ़ेंगे। और इसीलिए वो उनके चंगुल में फंसी रहती हैं, इसलिए वो अहोई का व्रत करती हैं अपने बेटों के लिए, पति का, पति के लिए व्रत करती हैं, बच्चों के लिए व्रत करती हैं, बच्चों के लिए सारे काम करती हैं, उनके अपना खाना कम खाती हैं मगर उनके ट्यूशन के पैसे निकाल के रखती हैं। मगर फिर भी बच्चे बचने वाले नहीं हैं, क्योंकि जिसके बच्चे उसकी आँखों के सामने बेरोजगार हो जाएँ, गुलाम हो जाएँ, उनकी शादियाँ नहीं होंगी। अभी भी बहुत सारे हमारे बच्चे ऐसे हैं जिनकी उम्र अट्ठाईस, उनतीस, तीस, बत्तीस, चौंतीस हो गई है, शादियाँ नहीं हो रही है। काम नहीं है तो शादियाँ कहाँ से होंगी? तो इसलिए इस खतरे को समझते हुए और देखते हुए अगर माताएँ चुप बैठ जाएँगी तो तो फिर तो वो मजदूर और लेबर बनेंगे बनेंगे। और अगर चुप नहीं बैठेंगी तो अभी मौका है, करना कुछ नहीं है। महिलाओं को तीन दिन फालतू दिए हुए हैं यहाँ, तीस दिन के अंदर सत्ताईस दिन महिला पुरुष दोनों आते हैं मीटिंग के अंदर, मगर तीन दिन महिलाओं के लिए स्पेशल है, तो इसलिए उनके तीस दिन हैं और जो नर हैं उनके सत्ताईस दिन हैं। तो तीन दिन फालतू मिले हुए हैं, तो इसलिए क्योंकि पहले भी उन्होंने ज़िम्मेदारी उठाई और फिर वो अपने बच्चों के लिए ज़िम्मेदारी उठाएँगी, उठानी पड़ेगी, मजबूरी है, करना पड़ेगा। तो उनको अपने छोटे छोटे सारे झगड़े छोड़कर, जो छोटे छोटे अहम ईगो रिश्तेदारियों में होते हैं वो छोड़कर अपनी सब माताओं बहनों को ये बताना पड़ेगा कि समय कठिन है और अंतिम समय है। कोई ये कहता हो कि फिर मौका मिलने वाला है, मौका नहीं मिलने वाला है, बाबा साहब नहीं आने वाले हैं अब, क्योंकि अंग्रेज़ नहीं है। अगर बाबा साहब बनने होते तो बहुत बन जाते, क्योंकि बाबा साहब की तरह खूब लोग पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, जान रहे हैं, बेशक कम पढ़े लिखे उनसे हैं, मगर मौके नहीं है। अंग्रेज़ों ने उनकी बात मान ली। आपकी इतने सारे लोगों के होते हुए उनतीस लाख संगठन, चार लाख एक्टिवेट संगठन, इतनी सारी राजनीतिक पार्टी, इतने सारे धर्म के लोग, इतने सारे सामाजिक लोग, जगह जगह मोहल्ले में प्रदर्शन, जगह जगह मोहल्ले में लोग इकट्ठे हो रहे हैं और इतना जन्मदिन मना रहे हैं बाबा साहब का, इतना इतना जन्मदिन मना रहे हैं पेरियार साहब का, इतना चौदह अक्टूबर को और धम्म दीक्षा दसरे वाले दिन इकट्ठे हो रहे हैं, फिर भी पत्ता नहीं हिल रहा है कहीं। तो अंग्रेज़ नहीं है। अगर अंग्रेज़ होते तो मान लेते, अंग्रेज़ होते तो बराबर का हक दे देते, अंग्रेज़ नहीं है, मामला कुछ और है। इसलिए अब बाबा साहब का इंतज़ार मत करो, अगर बाबा साहब का इंतज़ार करोगे तो मर जाओगे। और जिन बच्चों के लिए सब कुछ किया है वो बच्चे आँखों के सामने बिना दवाई के और बिना अच्छे हॉस्पिटल के परेशान होंगे। इतना पॉल्यूशन, इतना मिलावट है कि दवाई नहीं खरीद सकते क्योंकि पैसे नहीं होंगे।
तो कैसे करोगे? एक तरीका है जो बार बार और रोज बताया जाता है, अत्तदीपो भाव, अपने बच्चे बचाने हैं तो खुद बचाने हैं। कोई सरकार आपके बच्चे बचाने नहीं आएगी, कोई नेता अपना आपके बच्चे बचाने नहीं आएगी। नेता तो खुद अपने बच्चे बचाता घूम रहा है, वो तो पैसे पे पैसा इकट्ठा करके फ्रॉड करके निकल जाता है, क्योंकि उसे भी अपने बच्चे बचाने हैं। वो आपके बच्चों के लिए नहीं आने वाला। अगर वो आपके बच्चों को बचाने के लिए आता होता तो सत्तर साल में नौकरी डबल हो जाती, खत्म नहीं होती। अगर वो आपके बच्चों को बचाने आता होता तो प्राइवेट सेक्टर में रिजर्वेशन अब तक लागू हो जाता। अगर वो आपके बच्चों को बचाने के लिए आता होता तो आपके संविधान से कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकता था। 131 बैठे रहते हैं, 131 एससी और एसटी के नाम पे हैं, अगर वो सारे इकट्ठे हो जाते तो कोई कानून नहीं जा सकता था। अगर नेता आपके बच्चों को बचाने आता होता तो आपकी ये हालत नहीं होती कि आपके सारे सरकारी कर्मचारी के जितने सेक्टर है वो बिक जाते। अगर नेता आपको आगे बचाने वाला होता तो ऐसा नहीं हो सकता था कि रोज आपकी प्रताड़ना हो, रोज आपके इनजस्टिस हो, रोज आपके बच्चे पिटें, रोज बलात्कार हो, रोज हत्याएँ हो और हत्या करने वालों पर कोई सजा भी ना हो। ये नहीं होता, बल्कि हत्याएँ नहीं होती, बल्कि बलात्कार नहीं होते, बल्कि ये जो इनजस्टिस है वो होता ही नहीं। इसलिए किसी के भरोसे मत रहना भाई। अगर किसी के भरोसे रहोगे तो अब तक तो सब कुछ जा चुका है, अब जान भी चली जाएगी। तो अपने भरोसे आना है, अत्तदीपो भव बनना है, तो जोड़ना और जुड़ना है। <coughs> जोड़ना और जुड़ना है। हमारे पास जुड़ने और जुड़ने के अलावा कुछ नहीं है। कोई कहता हो कि हम बुद्धिजीवी हैं, बहुत बुद्धिजीवी हैं भाई, बड़े प्रोफेसर हो चुके हैं, बड़े डॉक्टर हो चुके हैं, बड़े एमफिल और पीएचडी हो चुके हैं, बड़े एक से एक बड़े अफसर हो चुके हैं, कहीं पत्ता नहीं हिलता उनसे। वो सब अपने अपने बच्चों को बचाने में लगे हुए हैं। कुछ ने तो समझौते कर लिए, कुछ ने उन्हीं के लोगों से शादी कर ली और कुछ देश छोड़ के चले गए और कुछ ने अपना कोठी जायदाद बना के किराए का इंतजाम कर लिया। वो नहीं आने वाले फाइट में। उनके भरोसे मत रहना भाई, बिल्कुल भी। अपने भरोसे रहना, ये बता देता हूं आपको, अपने भरोसे रहना। ना नेता आएंगे, ना बुद्धिजीवी आएंगे, ना इंटेलेक्चुअल आएंगे। बाबा साहब खूब रोए दहाड़ मार मार के, मुझे पढ़े लिखों ने धोखा दिया। वो गलत नहीं रोए वो। आप उनसे सबक सीखो, उनके भरोसे मत रहो, वो खुद आपके भरोसे हैं। इसलिए अत्तदीपो भव बनना है, आपको खुद इकट्ठा होना है। सब नेताओं से कहा भाई हम मर रहे हैं, मर रहे हैं, मर रहे हैं, वो नहीं सुनते, वो नहीं आते। राजनीतिक पार्टी वाले को लगता है कि राजनीति में कुछ सत्ता आएगी तो हम, हमारे बच्चे बचेंगे। राजनीतिक सत्ता भी आ चुकी है, तब भी कुछ नहीं होता। तो एक ही तरीका है, वही तरीका जो बार-बार बताया जाता है कि इकट्ठे होना है, क्योंकि इकट्ठे होने का काम सबसे बढ़िया है, इसमें किसी के भरोसे नहीं है।
इकट्ठे हम हो जाएँगे तो अधिकार बचेंगे। देश सबका होता है, देश में हर व्यक्ति के लिए बराबर हिस्सा होता है, ज़मीन का, जायदाद का, मकान का, दुकान का, कार का, पानी का, पैसे का, बादल का, देश की आमदनी में बराबर का हिस्सा होता है। स्टेट का जो प्रिंसिपल होता है कि राज्य राज्य जितने भी होते हैं, स्टेट जितना भी होते हैं, उसमें जितनी आमदनी होती है वो पर कैपिटा इनकम होती है, यानी हर व्यक्ति की आमदनी के बराबर गिनी जाती है। इसका मतलब हर व्यक्ति की आमदनी बराबर होती है, वरना पर कैपिटा नहीं होती। वो मिलनी चाहिए। जिनके पास ज़्यादा है वो ठीक है, मगर जिनके पास कम है उन्हें सरकार देती है। इसको पेंशन बोलते हैं, इसको बेरोजगारी भत्ता बोलते हैं, इसको विधवा पेंशन बोलते हैं। इसको सरकार की ज़िम्मेदारी है कि सरकार ने काम नहीं दिया तो ना काम देने का भत्ता देगी, काम ना देने का भत्ता देगी, ये नियम में आता है। मगर ये मिलेगा जब जब इकट्ठे हो जाओगे। या तो सरकार काम देगी और या पैसा देगी, तो पैसा दे या काम दे, खाने को मिलेगा, भूखे नहीं रहोगे। मगर इकट्ठे होगे तब, और इकट्ठे नहीं होगे तो आपको लगेगा कि हमारा तो, क्योंकि दिमाग में डाला हुआ है ना कि भैया तुम्हारे तो कर्म ऐसे रहे होंगे, तुम्हारे तो भाग ऐसे रहे होंगे। कोई भाग और कर्म नहीं होता गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर। गवर्नमेंट के अंदर कर्म भाग से बात नहीं होती। गवर्नमेंट के अंदर आप सिटीजन हैं, इस बात से तय होता है कि आपको क्या मिलेगा क्या नहीं, मगर आपको अपना राइट तो लेना पड़ेगा। अधिकार मांगने से कहाँ मिलते हैं, अधिकार तो लेने पड़ते हैं। और अधिकार लेने की एक तरकीब है कि आप इकट्ठे हो जाओ, बस इकट्ठे होना है। इसलिए जितनी भी यहाँ माताएँ हैं, जितनी यहाँ बहनें हैं, जो ये महिला स्पेशल है, उनको सभी महिलाओं को लगातार लगातार बोलते रहना चाहिए। यहाँ संख्या गिर गई आज 335, 336 तक संख्या जा रही थी। महिला स्पेशल था तो 400 पहुंचनी चाहिए थी, क्योंकि महिला महिलाओं को बताती, महिला महिलाओं को बताती और कहती जुड़ और जुड़ना पड़ेगा, जुड़ और जुड़ना पड़ेगा, तीन ही दिन तो जुड़ना है, तो ये संख्या 400 हो जाती। मगर ये संख्या आज 250 रह गई, 260 रह गई, दो सौ पैंसठ रह गई। तो इसका मतलब ये है कि हमारा पैंतीस सौ पैंतीस सत्तर का नुकसान हुआ है, जबकि सत्तर का और फायदा होना चाहिए था। तो अगली बार जब 10 तारीख आए तो पूरी तैयारी करके आना, क्योंकि आपके पास 10 दिन होते हैं तैयारी करने के लिए। तो यहाँ संख्या उस दिन आप ही की होनी चाहिए। यहाँ पर एक भी नर नहीं होना चाहिए। नर जितने हैं, जितने मेल हैं, जितने आदमी हैं, उनको तो पोर्टल छोड़ने के लिए रिक्वेस्ट करनी चाहिए कि हमारी महिला नहीं आ पा रही है इसमें, इसलिए जितने नर हैं वो कृपया करके आज छोड़ दें। और हो उल्टा रहा है, यहाँ आधे से ज्यादा नर हैं और महिला हैं। तो आप अगर इकट्ठे नहीं होगे तो बचोगे नहीं, और जब आप नहीं बचोगे तो बच्चे नहीं बचेंगे, और जब बच्चे नहीं बचेंगे तो आपकी सारी जीवन की मेहनत बेकार है। इसलिए पहले भी महिलाओं ने अपने बच्चे बचाए हैं, फिर बचाएँगी। उनके बच्चे ही बड़े होकर देश का भविष्य बनते हैं, उन्हीं का देश है। इसलिए हर हालत में जुड़ना है और जुड़ना है।
छोटी मोटी चीज़ें भूल जाओ। जैसे जब इमरजेंसी आती है तो सुरक्षा में हम अपना सब कुछ लगाते हैं, वैसे ही ये इमरजेंसी है। इस इमरजेंसी में हमको अपना खाना पीना पहनना सब छोड़कर इसमें लगना चाहिए। जैसे आज एक हमारे ए के सिंह हैं, उनकी माता जी एक्सपायर हो गई, मगर उनकी वाइफ यहाँ आई हैं। यही जज्बा होना चाहिए। अगर यही जज्बा होगा तो बहुत जल्दी हम जीत जाएंगे, और अगर ये जज्बा नहीं होगा तो हम मारे जाएंगे, दस साल के अंदर हम खत्म हो जाएंगे। जुड़ने के लिए हमारे पास ज्यादा समय नहीं है। अभी अगर हम जुड़ गए तो बच जाएंगे, अगर बाद में जुड़े तो बचने की गारंटी भी नहीं है। कोई ये कहे कि मौत के गड्ढे में जाके अब हम इकट्ठे हो गए, तो भाई गड्ढे में मरने के लिए तो इकट्ठे हो ही जाते हैं सारे मौत के गड्ढे में। तो फिर जब मरते मरते भी आप कहोगे जी हम तो इकट्ठे हो रहे हैं, फिर फायदा क्या? अकलबंदी तो उसी में है कि जब खुला मैदान जीवन का हो तब इकट्ठा होना चाहिए। समझदार फौजें जब शांति होती है तब अपना अभ्यास करती हैं ताकि वो युद्ध में जीत जाएं। हम भी समझदार लोग हैं, हमको अभी इकट्ठे हो जाना चाहिए ताकि कोई मुसीबत आए तो हम उसको निकाल जाएं। और मुसीबत सर पे खड़ी हुई है, इसलिए हमको बहुत तेजी से इकट्ठा होना है, क्योंकि जिद है हमें जीतने की, जिद है अपने छोटे छोटे बच्चे बचाने की, जिद है हमें अपने बच्चों को नौकरी दिलाने की, जिद है हमें अपने बच्चों को पूरे अधिकार दिलाने की, जिद है हमें अपने बच्चों को बढ़िया खाना दिलाने की, जिद है हमें अपने बच्चों को सर उठा के जीने की, जिद है हमारे बच्चे स्वाभिमान से जिस तरह से हम जिए हैं बाबा साहब की कृपा से, वैसे ही हम मेहनत करें और हमारे बच्चे भी अच्छी तरह जिए, इस बात की जिद है। अगर ये जिद नहीं बनाई आपने तो आपके निशान भी नहीं बचेगा। आपके बच्चे आपके सामने अगर लेबर ना बनना बन जाए तो इस दिन को याद रखना कि भाई कितनी बार बताया था, और आपकी आंखों के सामने फिर आपके पास पछताने के अलावा कुछ बचेगा नहीं। इसलिए पछताना नहीं है इस बार, इस बार जिंदा रहना है, सर उठा के जीना है, सारे अधिकार लेने हैं और इकट्ठा होना है। बस इकट्ठे हो गए अधिकार मिलेंगे। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu.